प्रिय मित्रों, आज हम इस बात पे चर्चा करेंगे कि किन परिस्थितियों में नार्सिसिस्ट व्यक्ति सच बोल सकता है अपने बारे में, खासकर अपने DIRTY TRUTH के बारे में, अपने घृणित सच के बारे में। जैसा हम पहले ये डिस्कस कर चुके हैं, चर्चा कर चुके हैं कि प्राय सभी नार्सिसिस्ट अनफेथफुल होते हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशन या मल्टीपल रिलेशंस या एबनॉर्मल सेक्सुअल एक्टिविटी, यह उनमें होना ही होना है। हालाँकि उसमें कोई इमोशनल संबंध नहीं होते, ज़्यादातर ये एक इनर्ट एक्टिविटी होती है जिसका पर्पज सिर्फ ऑर्गाज्म लेना होता है। ऑर्गाज्म के साथ में कोई उनके इमोशंस या जो एक असली सुख में आभास वैसा उनको प्राप्त नहीं होता। उनके लिए सिर्फ एक ऑर्गाज्म पाने की टेक्निक है, एक रास्ता है, इससे ज़्यादा सेक्स उनके लिए कुछ भी नहीं है। वो उतने ही उस व्यक्ति से कटे हुए हैं इमोशनल स्तर पर जितने वो अपने हस्बैंड से या अपनी पत्नी से कटे हुए हैं। लेकिन जैसा हमने कहा, वो अपने मैनिपुलेशन से वो इतने इस तरह इस सारे जीवन को, अपने गंदे जीवन को, डर्टी हैबिट्स को छुपाए रखते हैं छुपाए ही नहीं रखते। वो इस तरह से समाज में और लोगों के सामने एक्ट करते हैं कि जैसे वो बहुत ही महान व्यक्ति हैं, दयावान हैं, लोगों के लिए कंसर्न है। उनके मन में कोई कंसर्न नहीं होता, कोई किसी के लिए दया, ममता कुछ नहीं होती, लेकिन वो बिल्कुल एक्टिंग ऐसे करेंगे। और ये एक्टिंग अक्सर दूसरे अच्छे लोगों को देख करके वो करते हैं। मन में तो कुछ है ही नहीं, खाली है, तो हर किसी को वो नोट करते हैं, उसके व्यवहार की स्टडी करते हैं और उसको खुद को अपना करके दूसरों के सामने अपने आप को प्रकट करते हैं। कपड़े तो मैंने बताया ही, बहुत अच्छे पहनना उनको आता ही है, वो भी वो सीखते हैं दूसरों से या पढ़ते हैं, पता करते हैं इधर उधर से। स्वयं का तो क्योंकि कुछ उनका कुछ है ही नहीं। अब एक बहुत बड़ी गंदगी जो उनको गंदगी लगती नहीं है, क्योंकि वो एहसास नहीं है ना उनको, सेल्फ वर्थ नहीं है, आत्मबोध नहीं है, तो उनको गंदी तो नहीं, गंदगी उनको तो गंदगी नहीं लगती, वो पर है गंदगी, और उसको गंदगी को वो अपने मन में, अपने विचार में, अपनी आत्मा में वो एक इकट्ठा करते रहते हैं। एक उसका स्थान अलग से बना करके, डस्टबिन बना करके, उसमें जैसे कंप्यूटर में एक डस्टबिन होती है, उस तरह की डस्टबिन में उसको इकट्ठा करते रहते हैं। लेकिन उसका ज्ञान और डस्टबिन में उसका रहना ये तो है ही। कभी कभार कभी जो बहुत रेयर होता है, जैसे मैंने कहा कि बहुत थोड़ा सा अंश उनका कभी कभी इमोशनल इंटेलिजेंस का शायद उनको कोई आभास दिला दे कि हाँ भी तुम, लेकिन उसको भी हमेशा इंटरप्रेट वो करते हैं। ये नहीं कि मैं गलत काम कर रहा हूँ, वो ये यूँ सोचते हैं मैं गलत हूँ, थोड़ा सा थोड़ा सा एहसास मात्र है। लेकिन वो गंदगी इतनी ज़्यादा हो जाती है कि कभी कभी ओवरफ्लो करती है। है ही उनके पास गंदगी तो ओवरफ्लो तो करेगी।
और ये ओवरफ्लो कब करती है? जैसे नाली में से पानी ओवरफ्लो करेगा, वो चोक हो जाएगी। उसमें आगे कचरा भर गया या पत्थर गिर गया, कुछ ऑब्स्ट्रक्शन हो गया तो नाली ओवरफ्लो करती है। चाहे पाइप है, सीवर का कुछ भी है, वो ब्लॉक हो जाएगा, फिर कहीं ना कहीं से वो ओवरफ्लो करेगा, बाहर निकलेगा। अब नार्सिसिस्ट का ओवरफ्लो कब होता है? नार्सिसिस्ट का ओवरफ्लो, इमोशनल ओवरफ्लो दो परिस्थितियों में होता है। एक्चुअली दोनों परिस्थितियाँ वो नार्सिसिस्टिक ऑब्स्ट्रक्शन के कारण होती है। और वो ऑब्स्ट्रक्शन क्या है? वो ऑब्स्ट्रक्शन है इस चीज का भय कि किसी को पता चल चुका है, कोई उनको पहचान गया है, कि उनके पूरे जीवन भर का प्रयास है कि लोग उनको नए पहचान पाए, बजाय उसके वो उनको महान समझे, ग्रेट समझे, ग्रैंडियोस जिसे कहते हैं ग्रैंडियोसिटी, अपने आप को बड़ा महान बताने की और लोगों के सामने उसी तरह से अपने आप को पेश करने की उनकी बहुत बड़ी ऑब्सेशन है। उन्होंने वो कर रही है, लेकिन अंदर गंदगी तो बहुत भर गई अब। और जब उनको ये आशंका हो जाती है, क्योंकि वो जानते हैं गंदगी तो अंदर है, तो अगर किसी को आशंका हो, उनको आशंका हो गई कि किसी को पता चल चुका है कि मैं गंदगी का ढेर हूं, मैंने जो मेकअप लगा के, अच्छे कपड़े पहन के, अच्छे जूते पहन करके, मीठी मीठी बातें करके, अक्सर वो बड़ी मीठी बातें करते हैं। हर मीठी आदमी बात करने वाले आदमी पे पहले ही शक्ल मुस्कुरा करके मीठा बोलने के सबसे बड़ा साइन है। तो मीठी और वो नकली मुस्कुराहट, हर चीज़ नकली, वो मेकअप, उस सब के बावजूद जब उनको ये एहसास होता है कि इन्होंने मेरे अंदर झांक लिया है, तो विचलित हो जाते हैं। अब इन परिस्थितियों का जैसे जैसे उनको आभास ज़्यादा होता है कि मेरे बारे में पता चल रहा है, चल रहा है, चलता है, और जब ये इस सीमा पर पहुंच जाता है कि वो बिल्कुल अस्वस्थ हो जाते हैं कि भाई ये तो गंदगी मेरे अंदर की देख ली, वो हालाँकि बड़ी क्लेवरनेस के साथ काम करते हैं इस तरह से कि आपको उनकी गंदगी नज़र नहीं आए, और वो गंदगी तो नज़र आ जाती है कभी ना कभी। और ख़ास करके अगर एम्पाथ है तो वो इतना अच्छा आदमी होता है बेचारा, सब कुछ जानता है, गंदगी को ज़्यादा समझता है वो, लेकिन वो अपने स्वभावगत शांत रहता है। लेकिन इसका आभास अगर <coughs> नार्सिसिस्ट को हो जाता है तो वो बहुत बेचैन हो जाता है। और जैसे उसके दिमाग में ये पक्का होता जाता है कि इसको पता चल गया है, तो वो बिल्कुल से उसका ध्यान हटाने के लिए या अपनी ही अंदर की ज्वाला के कारण, पछतावा वछतावा नहीं होता उनमें, बस यही ज्वाला कि मैं पकड़ा नहीं जाऊँ या मैं पकड़ा जा चुका हूँ या पकड़ पकड़े जाने वाला हूँ, दो स्थितियों में चला जाता है, किसी एक स्थिति में से दोनों में जाता है, नार्सिसिस्टिक रेज या नार्सिसिस्टिक कोलैप्स। दोनों स्थितियों में क्वांटिटेशन का फर्क है। रेज कम इंटेंसिटी वाली चीज है और कोलैप्स अत्यधिक। कोलैप्स तो यानी कि पूरा बैठ ही जाता है सिस्टम उसका। अब इन दोनों परिस्थितियों में अंदर की गंदगी उफन के बाहर आती है, एक कटाक्ष के रूप में बाहर आएगी। वो गंदगी एक कटाक्ष के रूप में बाहर आती है, अपने आप नेचुरल वे में ओवरफ्लो होके आती है, और वो आदमी उसमें आपको सब कुछ ब्लेम देने के बाद और आपकी सारी गलतियाँ बताने के बाद आपको सब रिस्पॉन्सिबल करने के लिए अपनी गंदगी के लिए भी आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी आप पे डालते हुए उस गंदगी को एक्सपोज कर देता है। इस तरीके से वो एक्सपोज करता है कि कभी कभी क्या प्राय आप उस पर विश्वास ही नहीं कर पाते। वो अपनी हर बात, एक्टिविटी, तरीके, मेथड सब चीज़ बताना शुरू कर देगा या कर देगी।
लेकिन उसमें एक्सेप्टेंस वे में नहीं कहा जाएगा। ये खास बात है नोट करने की कि वो कभी एक्सेप्ट नहीं करेंगे, पर यूँ बोलेंगे जैसे बोल रहे हैं, तुम क्या सोचते हो, मैं किसी के साथ मेरे संबंध है, मेरे हजारों बार संबंध बनाए हैं। अब इसका क्या अर्थ हुआ? अरे तुम तो सोच नहीं सकते मेरे कैसे कैसे लोगों के साथ संबंध है, तुम बेवकूफ हो। इस तरह की स्टेटमेंट्स जो आपको अविश्वसनीय लगते हैं लेकिन उनमें सत्यता होती है। इस तरह से वो बोले जाएँगे, इस कटाक्ष रूप में बोले जाएँगे कि आपको लगेगा कि ये असत्य है, ये गुस्से में कह रहे हैं, लेकिन वो सत्य होते हैं। <clears throat> अक्सर नार्सिसिस्टिक पार्टनर, चाहे मेल हो या फीमेल हो, वो अपनी सारी करतूतों के बारे में, सारे गंद के बारे बारे में वो सब ओवरफ्लो करके आपको बताता है, वो सामने आती हैं, लेकिन आप अक्सर उसमें विश्वास नहीं कर पाते क्योंकि उनके बोलने का तरीका, मैनिफेस्टेशन का तरीका इतना अजीब, इतना गुस्से में है कि अपना ऐसे लगता है जैसे कोई आदमी पागल आदमी जिसने अपना मानसिक संतुलन खो दिया है वह बोल रहा हो। ये कुछ समय तक लास्ट भी कर सकता है, कोलैप्स खास करके चार चार पाँच पाँच तक लास्ट कर सकता है अगर आप आगे से हट जाते हैं और आप उसको कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करते हैं तो ये कुछ काफ़ी एक दो दिन तक लास्ट कर सकता है और उसके बाद में इसका अंत डिप्रेशन के रूप में अक्सर होता है। वो व्यक्ति थोड़ा सा डिप्रेशन पे चला जाएगा और कूल होकर के फिर कभी-कभी हो सकता है आपको मनाने की कोशिश भी करेगा। आप अचानक घर में आए तो बहुत अच्छा खाना बनाया हुआ है, आपसे ढंग से बात तो नहीं की पर बड़े शांत रूप से बात की, आपके लिए कोई मार्केट से नया सूट ले आए, तो आपको थोड़ा सा मन को तसल्ली देने के लिए वो कुछ ऐसी हरकतें करेंगे जिससे कि जो आपने उसने पहले कहा है, जो अपनी गंदगी उसकी बाहर निकल के आई है, आप उस पर विश्वास नहीं करेंगे। वो इवन उस पीरियड में आपसे शारीरिक संबंध भी बनाना चाहेंगे, जिससे कि वो जो वैमनस्य क्रिएट हुआ है क्योंकि उससे सारे घर की परिस्थिति चेंज हो जाती है, उसमें कुछ सुधार होता है। वो एक नकली प्यार भी कर आपसे करेंगे, नकली इमोशंस भी थोड़ा दिखाने की कोशिश करेंगे कि वो रेस का पीरियड और या फिर कॉलेप्स का पीरियड आप भूल जाएँ। ये उनका रहता है। लेकिन फिर मैं कहूँगा वो पैथोलॉजिकल लायर्स होते हैं, वो सच बोल ही नहीं सकते एक्सेप्ट कटाक्ष के रूप में, रेज और कोलैप्स के टाइम में। उनकी सत्यता अपने बारे में जो कि बातें कही होती हैं वो सत्यता, वो आपके बारे में भी बहुत कुछ कहेंगे, वो सच नहीं होगा, वो उसी तरह से झूठ होगा जैसे पहले था। लेकिन अपने ऊपर जो वो बातें बोलेंगे उस पीरियड में डायरेक्ट नहीं बोलेंगे, इनडायरेक्ट कटाक्ष के रूप में बोलेंगे। जैसा मैंने सेंटेंस यूज़ करके किया, वो सेंटेंस यूज़ करना अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं रिपीट नहीं करूँगा। लेकिन वो अपरोक्ष रूप में, कटाक्ष के रूप में सारी सच्चाई अपनी आपके सामने जाहिर कर देंगे। लेकिन अक्सर जो उनका विक्टिम है, जो इम्पाथ है, वो उस पर विश्वास नहीं कर पाता है। और दूसरा, तब तक वो इस स्थिति में पहुँच चुका होता है अपने परिवार की कि अगर विश्वास करे तो उसको डिस्ट्रक्शन में जाना है। वो न उस डिस्ट्रक्शन के लिए तैयार होता है, न उस परिस्थिति के लिए तैयार होता है जो उसको उस परिस्थिति को तोड़ने में, जैसे डाइवर्स कह लें या किसी और छोड़ के भागने में, वो सब कुछ उसको लगता है कि जैसे मेरी ज़िंदगी, मेरा गेम, मेरा परिवार, एक्सटेंडेड फैमिली, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। इसलिए नहीं इम्पाथ है अगर तो, तो वैसे ही नहीं ले पाता अपनी समझ के कारण। अगर वो इम्पाथ नहीं है तो अपनी सामाजिक समझ के कारण वो कुछ उसमें कर नहीं पाता सिवाय रोने के। धन्यवाद।